Welcome back to my channel. In today's video I will explain you pre-Maurya Shishunaga dynasty. So हमने प्रीवियस लेक्चर में जो पढ़ा था वो क्या पढ़ा था, हरियंका डायनेस्टी के बारे में पढ़ा था। हरियंका डायनेस्टी हमारी फर्स्ट डायनेस्टी थी प्री मौर्य पीरियड में। तो अभी हम इसकी सेकेंड डायनेस्टी पढ़ रहे हैं जिसका नाम है shishunaga Dynasty. इसके बाद वाले लेक्चर में हम Nanda Dynasty देखेंगे और फिर हम मौर्य डायनेस्टी देखेंगे। तो जो हमारा पर्टिकुलरली shishunaga Dynasty है, इसमें किसी ने भी कोई भी राजा के बेटा ने का बेटा फाउंडर नहीं बना था। जो नागा दशक था वो एक मिनिस्टर था और इसी को आगे चल के shishunaga Dynasty का फाउंडर बना दिया गया। सो जो शिशुनागा था उसने क्या किया, वो फाउंडर था आ, किसका, shishunaga Dynasty का, जिसने कैपिटल के नेम को शिफ्ट किया। मीन्स जो पहले आ, राजगीर थी फर्स्ट का डायनेस्टी में, उसको चेंज करके वैशाली किया। और फिर जो काल अशोका था, जिसे हम सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल के टाइम के किंग मानते हैं, उन्होंने वैशाली को चेंज करके क्या किया, पाटलिपुत्र किया। अब और ये जो पाटलिपुत्र है इसी को हम आज किसके नाम से जानते हैं, पटना के नाम से जानते हैं। अब आती है हमारी मगध की कैपिटल्स। तो मगध की जितनी कैपिटल्स बार-बार चेंज हुई है तो इसको आप अच्छे से ध्यान याद रखने के लिए इसे ध्यान रख सकते हो। सबसे पहले क्या हुआ था, फर्स्ट गिरिवराज था नाम, और उसका बाद में चेंज होके क्या हुआ, राजगीर हुआ। ये फर्स्ट टाइम ही हुआ था, फर्स्ट काउंसिल के टाइम ही हुआ था, पहली बार जब डायनेस्टी शुरू हुई थी तब। इसके बाद सेकंड क्या पड़ा, पाटलिपुत्र पड़ा। जो राजगीर था वो नाम किसने दिया था, बिंबिसार ने दिया था। पाटलिपुत्र उदय ने दिया था। और ये दोनों किससे बिलोंग कर रहे थे, हरियंका डायनेस्टी से बिलोंग कर रहे थे। पाटलिपुत्र फिर वैशाली, फिर से पाटलिपुत्र। तो जो वैशाली पाटलिपुत्र नाम दिया था वो किसने दिया था, शिशुनागा और काल अशोका ने दिया था। और शिशुनागा और काल अशोका कौन सी डायनेस्टी को बिलोंग करते थे, shishunaga Dynasty को बिलोंग करते थे। इसके बाद Nanda Dynasty का फटाफट हम ये कैप्सूल देखते हैं। द-, हमारे shishunaga Dynasty कंप्लीट हो गई। अब हम देखते हैं नागा डायनेस्टी। सो जो sorry not Naga, Nanda dynasty. तो जो Nanda Dynasty थी उसे जो जिन्होंने फाउंड किया था उनका नाम था महापद्मा नंदा, जो कि फर्स्ट ऐसे रूरल थे जो क्षत्रिय नहीं थे। तो यहाँ पे भी क्वेश्चन बनता है एक तो जो ऐसा कौन सा रूरल था जो क्षत्रिय नहीं था, नॉन क्षत्रिय था और लोअर कास्ट से बिलोंग करता था, तो आपको नाम पता होना चाहिए महा महापद्मानंदा। और ये क्वेश्चन भी बनता है कि Nanda Dynasty में आ, को फाउंड किसने किया था, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। फिर एक रथ एक छत्र का राज्य वहाँ पे चलता था उस ड्यूरेशन में। ये एक ऐसा डायनेस्टी था जहाँ पर इंडिया का एम्पायर बिल्ड हुआ, इसलिए इसे एम्पायर बिल्डर ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। फिर इसी ड्यूरेशन में अलेक्जेंडर ने इनके रीजन पे पर जिस भी एरिया को वो रूल करते थे उस पर अटैक किया था और अप्रॉक्सीमेट जो फाइट थी उसे हम बैटल ऑफ हेडाप्स बोलते हैं। और ये जो लड़ाई थी ये कब लड़ी गई थी? 326 बीसी में लड़ी गई थी। और अप्रॉक्सीमेटली अलेक्जेंडर सक्सेस हो गया था आ, उस पर्टिकुलर बैटल में। लेकिन अचानक से जो उनकी टीम थी, जो Nanda Dynasty की टीम थी, लड़ाई वाले जो थी, उसमें उन्होंने बहुत बड़े बड़े हाथियों को देखा और उन लोगों ने कभी हाथी देखा नहीं था, तो उसको देख के वो काफ़ी विचलित हो गए और उन्होंने अपनी जो सेना थी वो वापस लेके चले गए। तो अलेक्जेंडर तो रिटर्न हो गया, लेकिन उन्होंने अपना जो सेल्कस निकेटर है वो गवर्नर को वहीं पे छोड़ दिया और एज अ गवर्नर वो वहाँ पे वर्क करने गया। तो जो आ, जो लास्ट रूलर था Nanda Dynasty का वो कौन था? ये पर्सन था। इसके बाद हम क्विक कैप्सूल देखते हैं। क्विक कैप्सूल में फटाफट हम रिवाइज करते हैं आज हमने क्या क्या देखा। तो सबसे पहले जो हर्यंका डायनेस्टी के बारे में देखा, जो किससे पहले थी, हमारी shishunaga Dynasty से पहले थी। इसके बाद शिशुनागा में का जो मिनिस्टर था वो नागादसक था, जो फाउंड जो कि फाउंडर रहा इस पर्टिकुलर डायनेस्टी का। कैपिटल शिफ्ट होकर क्या हुई, वैशाली हुई। इसमें सेकेंड डायनेस्टी में जो काल अशोका था उन्होंने सेकेंड बुद्धिस्ट काउंसिल की। तो ऑब्वियसली अगर उसने सेकेंड काउंसिल की है तो वो भी बुद्धिज़्म को फॉलो अप करता है। इसके बाद फिर से जो वैशाली है उसको पाटलिपुत्र किया गया और जो shishunaga Dynasty है उसको फॉलो उस वो फिर आगे जाके इसके बाद जो डायनेस्टी होगी वो कौन सी होगी, Nanda Dynasty होगी। Nanda Dynasty का फाउंडर कौन था, महापद्मनंदा, जो कि एक लो कास्ट रूलर था या फिर क्षत्रिय रूलर था। एक पहला ऐसा रूलर था जो क्षत्रिय नहीं था, लो कास्ट से बिलोंग करता था। इसके बाद इसी पर्टिकुलर ड्यूरेशन में अलेक्जेंडर ने भी अटैक किया था, जिसको हम बैटल ऑफ हिडाप्स के नाम से जानते हैं, और इसमें वो जीता नहीं था। तो so that's all for today's video. Hope this information is beneficial for you. If yes, then click on like, share and subscribe button. Thank you so much.